हेलो एवरीवन, आज है तेरह मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Reliance Industries के बारे में। देखिए, Reliance Industries के शेयर में आज एक हल्की सी रैली जरूर आई है, लेकिन अगर हम बात करें जब मॉर्निंग में शेयर की, जब मॉर्निंग में जब शेयर खुला था तब एक हजार पाँच सौ सत्ताईस रुपए पर ओपन हुआ था, एक बहुत बड़े प्राइस पर। प्रीवियस क्लोज जैसे आप देख सकते हैं कि एक एक हजार चार सौ अस्सी रुपए के आसपास था, ओपन हुआ एक हजार पाँच सौ सत्ताईस पर। बाद में भयंकर गिरावट भी आई, ठीक है, और शेयर एक हजार चार सौ पचास रुपए तक पहुंच गया। बाद में धीरे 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 और एंड ऑफ the day एक हजार चार सौ पचानवे रुपए तक शेयर क्लोज हुआ है। हल्की सी तेजी जरूर देखने को मिली है यहाँ पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Reliance Industries क्या खरीदने का सही मौका है कि नहीं, क्योंकि जस्ट अभी कुछ दिन पहले ही एक हजार सोलह रुपए के ऊपर ये शेयर पहुंच गया था, जब फेसबुक की डील हुई थी, जब उसके बाद सिल्वर लेक की डील हुई, जब उसके बाद विस्ता की डील हुई, तो शेयर सीधा एक हजार छह सौ रुपए तक पहुंच गया। अब गिरावट यहाँ पर जरूर देखने को मिली है, तो जरूर बात करना बनता भी है कि खरीदारी करने का मौका है कि नहीं, गिरावट आई है तो, और खरीदारी करे तो कैसे करे। तो देखिए, वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफी ज्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि शेयर अभी एक हजार चार सौ पचानवे रुपए के ऊपर है। पिछले एक महीने की हम बात करें तो एक महीने में पच्चीस परसेंट का ग्रोथ है। ग्यारह सौ पचास रुपए के ऊपर शेयर था, बढ़िया बाउंस बैक। आप, आप देखिए यहाँ पर किस तरीके की रैली आई थी, ऊपर ही ऊपर दौड़ रहा था ये शेयर। एक हजार पाँच सौ पचहत्तर रुपए के ऊपर पहुंचा, लेकिन जिस दिन इसने एक हजार पाँच सौ पचहत्तर रुपए का हाई बना था उस दिन ये एक हजार छह सौ रुपए तक भी पहुंच चुका था। बाद में अभी दो सेशन से गिरावट यहाँ पर जरूर देखने को मिली है। पिछले एक साल की हम बात करें तो पिछले एक साल में इक्कीस परसेंट का यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बड़ा ग्रोथ हमें देखने को मिला है। अब देखिए एक हजार छह सौ पांच रुपए के ऊपर का हाई बना था, बाद में गिरावट आई, आठ सौ अस्सी रुपए तक शेयर टूट गया, आठ सौ अस्सी रुपए तक। लेकिन उसके बाद एक के बाद एक बढ़िया खबरें आना शुरू हो गई और शेयर सीधा जो गिरावट लेके बैठा था उसको पीछे छोड़कर सीधा आप देख सकते हैं पॉजिटिव में आ गया। हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट पैसा डबल कर दिया इसने, ये भी हम कह सकते हैं। पिछले तीन साल की हम बात करें तो पिछले तीन साल में Reliance Industries में एक सौ इक्कीस परसेंट का ग्रोथ है, साढ़े छह सौ रुपए तक का लो है। देखिए तेजी ही तेजी देखने को मिली है। जब भी गिरावट आई है तो वापस इसने बाउंस बैक भी किया है, गिरावट आई फिर से बड़ा बाउंस बैक किया। तो भैया गिरावट अगर आती है Reliance Industries में तो मेरे हिसाब से वो खरीदारी का एक बढ़िया मौका है और ऐसी गिरावट को आपको लपक लेना चाहिए। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ मार्केट कैप की तो नौ लाख उनतीस हजार करोड़ से भी ज्यादा का इसका मार्केट कैप है। nse में देखिए तो तीन करोड़ से भी ज्यादा का वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिल रहा है।
शेयर होल्डिंग की बात करेंगे तो जरूर प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग पचास परसेंट की प्रमोटर की होल्डिंग है। एफ I S ने होल्डिंग यहाँ पर इंक्रीज की है, twenty four point fifty one percent की होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड के पास five point twenty five percent की होल्डिंग है। इंश्योरेंस कंपनी के पास six point fifty one percent की होल्डिंग है। प्रमोटर के द्वारा एक भी शेयर गिरवी नहीं है। छियासी म्यूचुअल फंड स्कीम ने अपना पैसा लगाया यहाँ पर। एक हजार दो सौ साठ एफ I S यहाँ पर निवेशित है। प्रमोटर विद हाईएस्ट होल्डिंग की बात करें तो देवर्षि कमर्शियल है जिनके पास eleven point twenty one percent की होल्डिंग है। हाईएस्ट पब्लिक होल्डिंग यहाँ पर एल I C है जिनके पास सिक्स पॉइंट फिफ्टीन परसेंट की होल्डिंग है। Individual investor holding eight point seventy three percent की देखने को मिली है। सिक्सटी फाइव परसेंट का डिविडेंड भी ये शेयर पे करा, मतलब पर शेयर साढ़े छह रुपये मिल रहे हैं। देखिए Reliance Industries में कुछ अच्छी खबरें आई, जैसे कि फेसबुक के साथ एक बहुत बड़ी इनकी डील हुई और उस डील के जरिए आप याद रख याद करेंगे कि जियो मार्ट एक ऊंचाई पर छू सकता है आने वाले फ्यूचर में। उसके बाद सिल्वर लेक की डील आई, फिर विस्ता की डील आई, अब एक और डील है कि सऊदी अरमाको की डील अभी भी टेबल पर है। देखिए Aramco deal could provide significant financial muscle to R I L, ये कहना है H S B C. Foreign brokerage firm है एस एच बी सी, उनका कहना है कि सऊदी अरमाको का जो प्रपोजल है बीस परसेंट की हिस्सेदारी जो ये लोग Reliance Industries में खरीदना चाहते हैं, तो उससे एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा पैसा Reliance Industries में आने वाला है। Reliance has recently said that the due diligence for the deal is been done has been filed for separation of oil and chemical business with wholly owned subsidiary। तो देखिए यहाँ पर है कि Reliance Industries आने वाले दिनों में क्या करेगा। Reliance Industries जो अपना ऑयल बिजनेस है, ऑयल एंड केमिकल बिजनेस है, उसको पूरी की पूरी तरीके से अलग कर देगा और उसका एक बड़ा सा हिस्सा जो है वो सऊदी अरमाको को देने वाला है बीस परसेंट का। S H S B C said the Aramco deal could provide significant muscle to significant financial muscle to the Reliance Industries. तो देखिए एक बहुत बड़ा पैसा यहाँ से आएगा और आपको बताया कि Reliance Industries के ऊपर जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो सिर्फ यही है कि उनके ऊपर कर्जा जो है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा कर्जा इनके ऊपर है। और अगर ये डील हो जाती है फेसबुक के बाद, अगर ये डील होती है तो Reliance Industries Industries के पास एक और बड़ा पैसा आ जाएगा। दूसरी अगर आप अपडेट है तो देखिए आर I L की जो अपडेट है वो ये है कि इन सारी चीज़ों से जो इक्विटी डील्स जो जो धीरे धीरे एक के बाद हो रही है, उसके बाद जो फर्म की रेटिंग है उसमें काफ़ी बड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। और ये फिच का कहना है, एक बहुत बड़ी ये भी दिग्गज ब्रोकरेज फर्म है फिच रेटिंग, उनका ये कहना है कि भैया इनकी वजह से आर I L का जो परफॉर्मेंस है वो इम्प्रूव हो सकता है। ठीक है, Reliance Industries propose seven billion right issue, अगर हम बात करें तो उससे काफ़ी बड़ा पैसा आएगा। एट और तो Reliance Industries ने जो रिलायंस जियो को लेकर एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया है उससे भी एक बहुत बड़ा पैसा आने वाला है। और इन सब चीज़ों की वजह से उनकी जो रेटिंग्स है वो आने वाले दिनों में और बढ़िया तरीके से इम्प्रूव हो सकती है।
Reliance Industries की अगर हम बात करें तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि टेक्निकल रेटिंग काफ़ी बढ़िया इनकी दिखाई दे रही है। पी थर्टी के आसपास है, इंडस्ट्री पी एटीन के आसपास है, book value six six nine है, price to book value two point twenty three है, E P S forty eight point seventy five है, डिलीवरी चालीस के आसपास देखने को मिली है। थर्टी सेवन परसेंट लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, सिक्सटी वन परसेंट लोग यहाँ पर बेचने की सलाह दे रहे हैं, सिक्सटी वन परसेंट लोग यहाँ पर बेचने की सलाह दे रहे हैं। यहाँ पर हम बात करें जाए तो काफ़ी अच्छा इनका मार्केट कैप है, दस लाख करोड़ तक का भी इनका मार्केट कैप पहुंच चुका था। अगर आप देखिए मार्च क्वार्टर के जो नतीजे थे उसमें ज़रूर इनका जो प्रॉफिट था वो काफ़ी कम रहा था, छः हज़ार पाँच सौ पचहत्तर करोड़ था। और ये एक्सपेक्टेड भी किया जा रहा था कि भैया कोरोना के चलते एक बहुत बड़ा डेट इनको ज़रूर लगा है, लेकिन इससे पहले आप देखिए कंपनी ग्यारह हज़ार से दस हज़ार करोड़ तक का मुनाफा करती है और काफ़ी तगड़े इनके प्रॉफिट्स यहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं। तो अगेन Reliance Industries के पास इतना भरपूर बैलेंस है, इवन कंपनी इतना बढ़िया पैसा कमा रही है, तो ज़रूर काफ़ी अच्छी और स्ट्रॉन्ग पोजीशन पर है। और जो कर्जा इनके ऊपर है वो कर्जा चुकाने के लिए वो एक के बाद एक डिसीजन ले रहे हैं, जैसे कि रिलायंस जियो के जो रिलायंस जियो को लेकर जो दो तीन डील हुई है उससे एक बड़ा पैसा आएगा। सऊदी अरमको की डील अभी भी टेबल पर है और उसकी वजह से भी पैसा आएगा। याद रखिए जितनी तेजी फेसबुक के डील से नहीं आई थी उतनी तेजी जिस दिन ये अनाउंसमेंट हो गई कि सऊदी अरमको की डील हो रही है और आ, पैसा इतना बड़ा आ रहा है, तो ये शेयर को दो हजार रुपए टच करने से कोई नहीं रोक सकता। अगेन मैं कह रहा हूँ बढ़िया मौका है, खरीदारी की है, लॉस में हो पैनिक करने की जरूरत नहीं है। मैं मानता हूँ सोलह सौ रुपये से गिरकर वापस शेयर पंद्रह सौ रुपये से भी नीचे जा चुका है, लेकिन अभी भी मुझे लग रहा है कि कंपनी में बढ़िया पोटेंशियल है। अगर थोड़ी बहुत गिरावट आती भी है तो ये रिकवर कर लेगा। अभी जो गिरावट है वो सिर्फ इसीलिए है क्योंकि भैया लोग प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा कि अभी अगर आप निवेशित रहेंगे तो आपको और बढ़िया प्रॉफिट होगा आने वाले दिनों में। आप चाहे तो फ्रेश बाइंग करने का भी मुझे लग रहा है कि बढ़िया ऑप्शन है ये, और आप चाहे तो पैसा लगा सकते हैं। बढ़िया ऑप्शन मुझे फ्रेश बाइंग के लिए भी दिखाई दे रहा है। छोटी क्वांटिटी आप खरीद सकते हैं, लेकिन अगेन मैं कहूँगा मार्केट थोड़ा सा अनस्टेबल है, तो अगर आप खरीदारी करें भी तो पहले छोटी क्वांटिटी लगाएं। जैसे कि अगर आपको मान लीजिए कि Reliance Industries में पच्चीस शेयर खरीदने हैं तो पहले पांच शेयर खरीदे, उसके बाद वेट करें किस तरीके से मार्केट मूव हो रहा है वो देखे, उसके बाद और पांच शेयर लगाए, फिर और पांच शेयर लगाए। जब जब गिरावट आए तब तक थोड़े थोड़े शेयर्स लगाते जाइए। बढ़िया शेयर है, आने वाले दिनों में जरूर बाउंस बैक कर लेगा और काफी अच्छा रिटर्न देने का पोटेंशियल भी रखता है ये। क्योंकि आप खुद सोचिए कि कल को अगर Reliance Industries में अगर हम देखें तो इनका ऑयल टू केमिकल का बिजनेस है वो तो है ही है, इसके साथ साथ टेलीकॉम का भी बिजनेस है, उसके साथ साथ रिटेल का भी बिजनेस है। कल को बहुत बड़ी पॉसिबिलिटीज है कि रिलायंस जियो डीमर्ज हो सकता है, और अगर होगा तो जिनके पास Reliance Industries के शेयर्स है उनको रिलायंस जियो के भी शेयर मिल सकते हैं। तो एक काफ़ी बड़ी पॉसिबिलिटीज़ है यहाँ पर, उसके बारे में हमें ध्यान देना चाहिए। और जिस तरीके से फेसबुक के साथ इनकी डील हुई है, और याद रखिए व्हाट्सएप का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जाएगा जियो मार्ट को खड़ा करने के लिए, और पूरी इंडिया में जियो मार्ट डोमिनेट कर सकता है। ये फ्यूचर प्लान्स मुझे काफ़ी इसके अट्रैक्टिव दिखाई दे रहे हैं, इसलिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। और ऊपर से जिस तरीके की सिचुएशन अभी चल रही है पूरे के पूरे देश में कोरोना के चलते, और जब प्राइम मिनिस्टर मोदी का कल जो भाषण था जिसमें उन्होंने स्वदेशी चीज़ों के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस करने के लिए कहा है, तो ये एक सेंटिमेंट भी काम कर सकता है कि भैया इंडियन ब्रांड्स आने वाले दिनों में और ज़्यादा अच्छे से डोमिनेट करती हुई दिखाई दे सकती है। तो अगर ऐसा होता है तो अगेन एक बहुत बड़ा फायदा हो सकता है रिटेल सेक्टर में भी। अगर हम बात करें तो रिलायंस रिटेल एक अच्छा परफॉर्म कर रहा है और ज़रूर आने वाले दिन में और बढ़िया भी परफॉर्म कर सकता है। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करूंगा। लास्ट में सिर्फ इतना कहूंगा, खरीदा है तो निवेशित रहे, नहीं खरीदा फ्रेश बाइंग करना चाहते तो ज़रूर कर सकते हैं। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार पहली बार तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और Reliance Industries के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.